नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Study Alert पे। तो आज हम आपके बीच में rajasthan_high_court_ldc की जो आपकी 12 और 19 मार्च को जो एग्जाम है उसकी इंपॉर्टेंट क्लास लेकर आ चुके हैं। आप सभी को पता है कि आपकी high court ldc की जो एग्जाम है वो काफ़ी हद तक नज़दीक आ चुकी है। तो ऐसे में हम आपके लिए इंपॉर्टेंट क्लास लेकर आए हैं। तो क्लास को आपको एंड तक जरूर देखना है, क्योंकि इस क्लास में से आपके जो मैं आपको इस क्लास में क्वेश्चन कराऊंगा वैसे वैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो क्लास को आपको एंड तक देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल Study Alert को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि Study Alert पे आपको high court ldc की important class, model paper, Hindi, English और राजस्थान जीके और करंट अफेयर, इन सभी की क्लास आपको Study Alert पे प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो चैनल Study Alert को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपकी तैयारी है Study Alert के साथ एकदम शानदार होने वाली है। तो सब्सक्राइब अत्यावश्यक कर देना, ठीक है। आपका एक ही काम है सब्सक्राइब करने का, जिससे क्या होगा कि हमारी न्यू क्लास आएगी तो आपको सबसे पहले भी पता चलेगा, तो सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं करके तो Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपकी डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है। वहाँ पे मैं आपको जो पीडीएफ है और आपकी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और नोट्स है वो आपको मैं Telegram Channel पर प्रोवाइड करवा दूंगा, तो उसे ज्वाइन कर लेना। तो चलिए आज की इस क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। मुझे पता आप चैनल ने आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है, ठीक है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन है कि राजस्थान के गांधी हैं गोकुल भाई भट्ट, भोला भाई देसाई या फिर माणिक्यलाल वर्मा या फिर अब्दुल गफ्फार खां। तो राजस्थान के गांधी कौन है? तो राजस्थान के गांधी हो जाएंगे आपके गोकुल भाई भट्ट। कौन है? गोकुल भाई भट्ट है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद देखो बिज्जक की पहाड़ी स्थित है। बिज्जक की पहाड़ी है वो कहाँ पर स्थित है? बैराठ के अंदर है, जयपुर के अंदर है, भरतपुर के अंदर है या फिर कोटा के अंदर है। तो बिज्जक की पहाड़ी आप, आपकी कहाँ पर हो जाएगी? अरे गुरुजी बैराठ के अंदर हो जाएगी। कहाँ पर है? बैराठ के अंदर है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या करे, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा संभाग कौन सा है? भरतपुर, कोटा, जोधपुर, जयपुर। तो जनसंख्या की दृष्टि से छोटा संभाग हो जाएगा आपका कोटा, ठीक है। सर्वाधिक नदियों वाला संभाग है वो आपका कौन सा है? वो भी कोटा है, ठीक है। ये भी बात आपको ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या करा है कि निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। देखो एक तरफ आपकी झील दी गई है, एक तरफ आपके स्थान यानी जिले दिए गए हैं। तो देखो नवलखा है वो आपकी बूंदी के अंदर है, गेवसागर आपकी डूंगरपुर के अंदर है, बालसमंद आपकी जोधपुर के अंदर है और कोलायत आपकी बीकानेर के अंदर है, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है नवलखा बूंदी हो गई सही है, और गेवसागर डूंगरपुर है ये भी सही है, बालसमंद जोधपुर है ये भी सही है, और कोलायत बीकानेर ये भी सही है, यानी ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि जिन वनों पर पूर्ण सरकारी नियंत्रण होता है वे क्या कहलाते हैं? आरक्षित, अवर्गीकृत, सुरक्षित या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका हो जाएगा ए, यानी आरक्षित कहलाते हैं, ठीक है। जिन वनों पर पूर्ण सरकारी नियंत्रण होता है वे क्या कहलाते हैं? आरक्षित कहलाते हैं। उसके बाद देखो राजस्थान का वह राष्ट्रीय अभयारण्य जो एशिया में एशिया में पक्षियों का सबसे बड़ा प्रजनन क्षेत्र माना जाता है वह कौन सा है? सरसरिका है, रणथंभौर है, केवलादेव है या फिर सज्जनगढ़ है। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कौन सा है? केवलादेव है, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, अगला है कि भारत का वह राज्य जहाँ अनेक प्रकार के खनिज मिलने के कारण उसे भू भू भूवर्ग वेताओं ने खनिजों का संग्रहालय कहा है, वह कौन सा है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, केरल या फिर बिहार। तो इसमें आपका हो जाएगा राजस्थान, ठीक है। किसे का है? राजस्थान को, ठीक है। भारत का राजस्थान राज्य जहाँ अनेक प्रकार के खनिज मिलने के कारण उसे भूवर्गवेताओं ने खनिजों का संग्रहालय कहा है, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या करा है? लाल पीली मिट्टी में लौह अंश की प्रधानता एवं कार, कार्बोनेट की कमी होती है, यह मिट्टी कहाँ पर पाई जाती है? सवाईमाधोपुर के अंदर, अजमेर के अंदर, सिरोही के अंदर या फिर यहाँ पे इन सभी में। तो ये मिट्टी आपकी देखो सवाईमाधोपुर में भी पाई जाती है, अजमेर में भी पाई जाती है, सिरोही के अंदर भी पाई जाती है, यानी डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी उपयुक्त सभी हो जाएंगे ये सभी, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, अगला है कि अरावली पर्वतमाला की राजस्थान में लंबाई 550 किलोमीटर है, यह सबसे यह किस जिले में सर्वाधिक विस्तृत है? अरावल अरावली पर्वतमाला की जो आपको पता है लंबाई राजस्थान में कितनी है? 550 है, ठीक है। और ये किस जिले में सबसे अधिक है ये हमें ये बताना है। तो देखो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पे, अजमेर, कोटा, उदयपुर, जयपुर। तो इसमें हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी उदयपुर के अंदर। किसमें है? इसमें आपका हो जाएगा सी, यानी उदयपुर के अंदर। उसके बाद देखो घग्गर नदी के घाट को क्या कहते हैं? नाली, जाली, बांगर, सतूप। तो इसमें आपका हो जाएगा ए, घग्गर नदी के पाट को, ठीक है, घग्गर नदी के पाट को क्या कहते हैं? नाली कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या करे, राजस्थान के भूभाग का कितना क्षेत्र रेगिस्तान है? दो बटा तीन भाग है, एक बटा तीन भाग है, एक बटा चार भाग है या फिर एक बटा दो भाग है। हमें क्या बताना है कि राजस्थान के भूभाग का कितना क्षेत्र रेगिस्तान है। तो इसमें हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी दो बटा तीन भाग है, ठीक है। दो बटा तीन भाग क्या है? रेगिस्तान है। उसके बाद देखो निम्न में से किस जिले की सीमा पाकिस्तान से मिलती है? निम्न में से किस जिले की सीमा पाकिस्तान से मिलती है? जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर या सभी। तो इसमें आपका हो जाएगा ये सभी, यानी पाकिस्तान से आपको पता है जैसलमेर की भी लगती है, बाड़मेर की भी लगती है, बीकानेर की भी लगती है, और एक आपका और कौन सा जिला है? गंगानगर, यानी चार जिलों की लगती है गंगानगर, ठीक है। उपयुक्त सभी हो जाएगा इसके अंदर। अगला देखो, अगला प्रश्न क्या करे, राज्य की कुल स्थलीय सीमा है एक हज़ार सत्तर, एक अड़तालीस सौ पचास, उनसठ सौ बीस या फिर पाँच हज़ार। तो देखो स्थलीय सीमा कितनी हो जाएगी टोटल उनसठ सौ बीस हो जाएगी, ठीक है। टोटल स्थलीय सीमा कितनी? उनसठ सौ बीस है। अंतर्राज्यीय पूछे आपको, अगर पूछे अंतर्राज्यीय कितनी है तब आपको बताना है अड़तालीस सौ पचास, और अगर आपको अंतर्राष्ट्रीय पूछे तब आपको बताना है एक हज़ार सत्तर, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है। अगला प्रश्न देखो, अगला है कि वागड़ के नाम से प्रसिद्ध है, शेखावाटी क्षेत्र है, डूंगरपुर बांसवाड़ा है या फिर कोटा झालावाड़ है या फिर अलवर भरतपुर है। देखो वागड़ के नाम से आपको पता है कौन प्रसिद्ध है, वागड़ के नाम से आपका हो जाएगा डूंगरपुर और बांसवाड़ा, ठीक है। डूंगरपुर बांसवाड़ा किसके नाम से प्रसिद्ध है? वागड़ के नाम से प्रसिद्ध है। और शेखावाटी क्षेत्र में आपको पता है जो शेखावाटी के नाम से प्रसिद्ध है वो कौन कौन सी हो जाएंगे? झुंझुनू, सीकर और आपके चूरू हो जाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या करे, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का जनघनत्व कितना है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का जनघनत्व कितना है? 200, 165, 131 या फिर 324। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी 200 है। कितना है? 200। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न क्या कर रहा है, जवाहर सागर बांध किस जिले में स्थित है? जवाहर सागर बांध है वो किस जिले में है? बांसवाड़ा, पाली, भीलवाड़ा, कोटा। तो जवाहर सागर आपका कहाँ पर हो जाएगा? यह आपका हो जाएगा गुरुजी कोटा केंद्र। कहाँ पर है? कोटा केंद्र है, ठीक है। डी ऑप्शन आपका लॉक कर दो। अगला प्रश्न देखो, अगला है कि राजस्थान का पहला पवन ऊर्जा संयंत्र लगाया गया है टोंक में, जैसलमेर में, सिरोही में या फिर गंगानगर में। तो राजस्थान का पहला पवन ऊर्जा संयंत्र है वो कहाँ पर लगाया गया? तो वो आपका हो जाएगा गुरुजी ऑप्शन नंबर बी, यानी जैसलमेर के अंदर, ठीक है। ध्यान रखना कहाँ पर लगाया गया, जैसलमेर के अंदर लगाया गया, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद देखो आपका क्वेश्चन क्या है, भारत सरकार ने 1973 में किस चित्र शैली के लिए डाक टिकट जारी किया था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। हाँ, कि भारत सरकार ने 1973 में किस चित्र शैली के चित्र का डाक टिकट जारी किया? नाथद्वारा शैली का, आमेर शैली का, देवगढ़ शैली का या फिर किशनगढ़ शैली का। देखो डाक टिकट हमें पूछा है तो डाक टिकट किसका जारी किया? किशनगढ़ शैली का, ठीक है। और किशनगढ़ वर्तमान में आपको पता है कहाँ पर है? है बताओ कहाँ पर है? अजमेर के अंदर है। कहाँ पर है? अजमेर के अंदर है, ठीक है। हाँ, अगला प्रश्न देखो, अगला है कि मालानी नस्ल है, ये देखो इंपॉर्टेंट है। मालानी नस्ल है भेड़ की, बकरी की, ऊंट की, घोड़े की। मालानी किसकी हो जाएगी गुरुजी? मालानी आपकी हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी, यानी घोड़े की। किसकी है? घोड़े की है। उसके बाद देखो राजस्थान का सबसे बड़ा नेशनल हाईवे कौन सा है? N H eleven, N H fifteen, N H twelve, N H eight. तो सबसे बड़ा हमें हाईवे पूछा है कौन सा है? तो राजस्थान का सबसे बड़ा नेशनल हाईवे कौन सा हो जाएगा? इसमें आपका हो जाएगा एन एच फिफ्टीन, ठीक है, एन एच फिफ्टीन हो जाएगा आपका, ठीक है। और ये तो आज के हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अभी मुझे आप ये बताइए कमेंट करके जल्दी से कि कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं, ठीक है, कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं वो चीज़ मुझे आप कमेंट करके बताइए। और मेरी बात ध्यान से सुन लेना, आप सभी को पता है कि आपकी एग्ज़ाम नज़दीक आ चुकी है, 12 और 19 से मार्च को आपकी एग्ज़ाम है, तो आपको Study Alert की तरफ से तैयारी है वो एकदम शानदार करवाई जाएगी, ठीक है। Study Alert की तरफ से आपकी जो तैयारी है वो एकदम शानदार करवाई जाएगी। तो आपको क्या करना है, आपको चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, ठीक है। हाँ।
आप सब्सक्राइब करोगे तो जिससे क्या होगा कि हमारी कोई भी क्लास आएगी तो आपको सबसे पहले सूचना मिल जाएगी, ठीक है। और मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि आपकी एग्ज़ाम अगर नज़दीक है तो हमारे पास आपको पता है काफ़ी कम समय है, तो अंतिम हम इतनी काफ़ी कम समय भी में Study Alert पर एकदम आपको शानदार तैयारी करवाएंगे, ठीक है। एकदम शानदार आपको तैयारी करवाने वाले हैं। और आपकी जितने भी सब्जेक्ट है, जैसे जीके की भी क्लास लगा देंगे, हिंदी की भी क्लास लगा देंगे और आपकी इंग्लिश की भी लगा देंगे, और आपकी जो करंट अफेयर की है ना दो हज़ार बाईस का जितना भी करंट अफेयर है ना उसकी भी क्लास लगा देंगे, ठीक है। और करंट अफेयर आपको पता है जीके में पचास में से पच्चीस क्वेश्चन तो आपके करंट के आते हैं, इसलिए जितना भी आपका करंट अफेयर है वो भी आपको करवा देंगे। और मॉडल पेपर है ना, एग्जाम से पहले आपको मैं दस मॉडल पेपर करवा दूंगा, बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। तैयारी एकदम आपकी शानदार होने वाली है। आप सभी को पता है हमारे पास काफ़ी कम समय है, ठीक है। आपकी एग्जाम है वो आप मान के चलो अभी हाईएस्ट आप मान के चलो पंद्रह से बीस दिन के बाद आपकी एग्जाम है, ठीक है। अगर आप वीडियो देख रहे हो तो क्या पता कल ही हो, ठीक है। अभी मुझे क्या पता कि आप वीडियो कितने दिन पहले देख रहे हो। अब आप एक वीडियो पाँच दिन पहले देख रहे हो तो मैं क्या बता सकता हूँ, अगर आप दो दिन पहले देख रहे हो तो मैं क्या बता सकता हूँ। लेकिन मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम आपकी एग्जाम पंद्रह से बीस दिन के समथिंग है, और मैं पूरी आशा उम्मीद करूंगा कि आपकी एकदम तैयारी अच्छी होने वाली है। Study Alert को सब्सक्राइब कर लेना, यहाँ पे सभी क्लासें आपको देखने को मिलेगी। और हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, लिंक आपकी डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है। Telegram Channel पर आपको जितना भी हमारा कंटेंट है, जितना भी हमारा कंटेंट है वो आपको हम प्रोवाइड करवाएंगे, नोट्स प्रोवाइड करवाएंगे, करंट अफेयर प्रोवाइड करवाएंगे, इंपॉर्टेंट पीडीएफ प्रोवाइड करवाएंगे, तो उसे भी ज्वाइन कर लेना। आज के लिए बस इतना ही, बने रहिए चैनल के साथ। धन्यवाद, thank you.